nagpur जिले में कन्हान कोलार पेंच नदी को आई बाढ़ के बाद विनाश लीला देखने को मिल रही है। नदी का पानी कम हो रहा है, वहीं अब बहाव भी धीमी गति से हो रहा है। बाढ़ की वजह से बंद पड़े कुछ मार्ग फिर से चालू कर दिए गए हैं। इस बाढ़ से किसानों का काफी नुकसान हुआ। नदी को लगे बहुतांश किसानों के खेतों में पानी चले जाने से उनकी फसल को नुकसान हुआ है। पहले corona, फिर फसल की कीड़ों की मार और अब नदी की बाढ़ से किसान पूरी तरह टूट गया। साथ ही बाढ़ से कई लोग बेघर भी हुए हैं। नदी किनारे बसे ईंट भट्टों का काफी नुकसान हुआ है। ईंट भट्टी पूरी नदी में डूब गए हैं। भानेगांव में नदी किनारे चल रहे कन्वेयर के काम के दौरान पानी का बहाव में वहां पर रखा सारा माल बह गया है। अज्ञात शव बहते दिखाई दिए। सावनेर तहसील के खापा पुलिस थाना क्षेत्र के रामडोंगरी रेती घाट में रेती निकासी के लिए कन्हान नदी में खड़े पंद्रह ट्रक बाढ़ में डूब गए। बताया जा रहा है कि इनमें से छह ट्रक बह गए जो अभी तक नहीं मिले। नदी का पानी अब कम होने से नदी में नौ ट्रक दिखाई दे रहे हैं। ट्रक मालिक नदी का पानी उतरने की राह देख रहे हैं। सावनेर तहसील प्रशासन को अभी तक इसकी जानकारी कैसे मिल नहीं पाई, जबकि बाढ़ से प्रभावित इलाकों का सर्वे तहसील की टीम कर रही है। सावनेर तहसील में शुक्रवार की देर रात रविवार की सुबह तक 209 मकान की दीवार गिरी है। चार मवेशियों की जान गई तो चार जख्मी हुए हैं। सावनेर तहसील के 135 गांव प्रभावित हो चुके हैं। इन प्रभावित गांवों में सात हजार चार सौ चौहत्तर लोग प्रभावित हुए, जबकि पाँच हजार एक सौ छियानवे हेक्टेयर फसल पूरी तरह बर्बाद हुई है। सर्वे अभी भी चल रहा है। सोमवार को क्षेत्र के आमदार और नंदापुरी इलाके में जाकर प्रभावित लोगों से मिले, परिस्थिति का जायजा ले। रोहना गांव का विट्ठल मंदिर पूरी तरह पानी में डूब जाने के बाद पानी में बह गया। नदी में बह रहा कलश भाने गांव बिना संगम समीप एक युवक को दिखाई दिया तो वही युवक नदी में कूद गया और कलश को नदी से बाहर निकाल लाया। कामठी तहसीलदार हिंगे ने बाढ़ की स्थिति को देखते हुए बिना संगम गांव खाली कराने के लिए गांव में जाकर लोगों से अपील की थी। शनिवार की दोपहर से देर रात तक बिना संगम गांव खाली कराने का कार्य चला, लेकिन रविवार की दोपहर तक नदी का पानी कम हो जाने से लोग अपने घर लौट चुके हैं।
गेट जे आहेत खैरीचे ते पाच मीटरनी उघडलेले आहेत. ठीक आहे. पाणी अजून सात ते आठ फूट पाणी वाढू शकतो. पाणी वाढलं तर मग आपल्या हातात काही उरणार नाही. त्याच्यामुळं आपल्याला आता भानेगावच्या ज्या शाळा आहेत, कुठली गांधी विद्यालय ना, महाराष्ट्र विद्यालयामध्ये आपण सोय केली. आजच्या रात्रीचा प्रश्न आहे, तशी गावात लाईट नाही आहे. सहा वाजेनंतर आपल्याला इथं काम करणं कठीण होऊन जाणार आहे. ठीक आहे, त्याच्यामुळं आपल्याजवळ आता वेळ आहे कमी. आपल्याला लवकरात लवकर सर्वांना शिफ्ट व्हावं लागेल. तर आता पहिल्यांदा ज्या महिला आहेत आणि पोरं आहेत, लहान पोरं, यांना पहिल्यांदा शिफ्ट करा, घर लॉक करा आणि जे पुरुष मंडळी आहे त्यांना मग नंतर घेऊन जा.
INBCN NEWS के लिए सावनेर से अरुण महाजन की रिपोर्ट।